नमस्कार मैं हूं राइदर सिंग आप देख रहे हैं नूस 48 आज हम गिरते हुई शिक्षा के इस्तर और नैतिक मुल्यों में गिरावड के मुद्धे पर बात करेंगे पेश आए खास रिपोर्ट शिक्षा के इस्तर को कैसे सुधार आजाए और नैतिक मुल्यों में गिरावड कर जिम्मेदार कौन के मुद्धे पर स्कूल संचार को और शिक्षा वडों से आए दिखाते की गई बाची आज के वक्त में बहुत जरूत है और सिक्षा के सुधार को सुधारने में कुई एक पहलू काम नहीं करेगा इसमें पेरेंट्स भी इसमें हमारे स्कूल के जितने भी तत्तो है या हमारे सरकार सभी को इसमें सहभागिता बहुत ज़रूरी है तब ही जाके शिक्षा के सदर में स्थार आ सकता है तीनों इसके लिए जुम्मेदार में बराबरी से मांगता हूँ स्कूल में बच्चा जब आता है उससे पहले को चार-पांच साल पी रिंट्स के पास होता है घर में जैसे संसकार मिलते हैं, जैसा माहौल मिलता है, उसको लेके वो विध्याले में आता है, विध्याले में भी आजकल देखा गया है, कि सभी तरह के घटनाएं आपको मिल जाती हैं, जो शर्मसार करने वाले भी होते हैं, विध्याले का तिक अच्छा जो आज का टीशर ह वो कल का स्टूडेंट था और इसमें सरकार के द्वारा जो पैदा की हुई ऐसे माहौल है वो भी तीनों जिम्मेदार है तो मैं सभी को जिम्मेदार मानता हूँ यह आठवी किलास से उपर लागू करना शही है अगर आठवी किलास से हम नीचे लागू करेंगे तो वो बच् जो क्वेश्चन रखा है वास्तों में है सचाई भी है लेकिन है सहरों तक बड़े सहरों तक सीमित है मैं अपनी एक्सपिरेंस की बात बता रहा हूँ हम एक ग्रामीन शेत्र में विद्धाले चला रहे हैं जब ज़्यादा फीस छोड़िएगा लिमिटेड फीस भी छेशे संपर्क नहीं है हाँ जो बड़े शहरों में है मैं तुप सिटीज में है वहाँ ये लागू हो सकता है हासत बिलकुल विद्ध्याव पारजन में सबसे इंपोर्टेंट जो है वो है अपने स्वाध्धाय स्वास्त का healthy mind के अंदर ही sound शिक्षा पैदा होती है और इसकी स्वास्त के लिए ज़रूरी चीजे है वो करना तब ही जाके अच्छा सिक्षा ग्रहन कर सकते हैं स्वास्त के साथ साथ है आप जाप बाग्भारी चाप जाप प्रचलिफे ज़िए जाप एल और दब कश्त कर सकते हैं स्वास्त कर सकते हैं स्वादी कर सकते हैं अब तक की खबर में तरहीं देख करिए News 48